EngTech चैनल पर आपका स्वागत है, मैं हूं दीपेंद्र। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ID, FD और PA fan के बारे में कि किस पर्पज़ से इन्हें बॉयलर में यूज़ किया जाता है और इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है और किस टाइप के बीयरिंग का यूज़ इसमें किया जाता है। वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। ID, FD और PA fan को समझने से पहले हम यह समझ लेते हैं कि क्यों हमें ड्राफ्ट सिस्टम की furnace में ज़रूरत पड़ी। दो पर्पज़ से हम ड्राफ्ट सिस्टम को बॉयलर में यूज़ करते हैं। नंबर वन है furnace में hot air को देने के लिए, जिससे हमारा कंबशन अच्छा हो सके। और नंबर टू है फ्यूल को जलाने के बाद जो हॉट फ्लू गैस बचती हैं उसको चिमनी के द्वारा बाहर भेजने के लिए। अब हम ID, FD और PA fan के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। FD Fan, FD fan की फुल फॉर्म होती है Forced Draft Fan. जैसा कि नाम से ही क्लियर है, Forced Draft Fan. यह वातावरण से एयर को फोर्सफुली खींचकर furnace में भेजता है, इसलिए इसे Forced Draft Fan कहा जाता है। furnace में एयर को भेजने से पहले एयर को प्री हीटर द्वारा गर्म कर लिया जाता है, जिससे क्या होता है, गर्म एयर फ्यूल को अच्छे से जलाने में मदद करती है, जिससे बॉयलर की कंबशन एफिशिएंसी भी बढ़ जाती है। और FD fan positive pressure create करता है, जबकि जो ID Fan रहता है, जिसको हम induced Draft Fan बोलते हैं, फ्यूल का कंबशन कराने के बाद यानी कि फ्यूल को जलाने के बाद जो हॉट फ्लू गैस प्रोड्यूस होती हैं उसको ID Fan चिमनी के द्वारा बाहर निकालने का काम करता है। ID Fan dust collector यानी कि ESP और चिमनी के बीच में रहता है और ID fan negative pressure create करता है फ्लू गैस को बाहर खींचने के लिए, जिससे हमारी हॉट फ्लू गैस चिमनी के द्वारा बाहर निकल जाती हैं। और क्या मेन डिफरेंस होता है ID और FD fan में, इसको हम समझ लेते हैं। ID fan hot flue gas को खींचने का काम करता है और dust कलेक्टर के माध्यम से चिमनी के द्वारा क्लीन फ्लू गैस को बाहर निकालता है, जबकि FD fan cold air को हैंडल करता है क्योंकि यह atmosphere से कोल्ड एयर को खींचता है। नेक्स्ट है ID Fan के इम्पेलर का डाया साइज में बड़ा होता है, इसलिए ID Fan के आरपीएम कम रखे जाते हैं, जबकि FD Fan के इम्पेलर का डाया स्मॉल रहता है, इसलिए इसके आरपीएम ज़्यादा रखे जाते हैं। ID Fan में self aligning spherical roller bearing का यूज़ किया जाता है क्योंकि यह शाफ्ट पर लगने वाले रेडियल और एक्सियल लोड को आसानी से बियर कर लेता है,
जबकि FD Fan में डबल रो रोलर बेयरिंग का यूज़ किया जाता है।
और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है दस हॉर्स पावर से ज़्यादा की जो मोटर रहती हैं उसमें बीएफडी ज़रूर लगाना चाहिए, जिससे बेयरिंग और शाफ्ट पर लोड कम आता है। कहीं कहीं एफडी और ID Fan में बुश कपलिंग का यूज़ किया जाता है, लेकिन ये कॉस्टली रहती है, इसलिए इसका यूज़ कम देखने को मिलता है। ज़्यादातर हम फ्लेक्सिबल कपलिंग का यूज़ करते हैं, जिसमें स्टील फ्लेक्स रहता है, जो कि एक्सियल और रेडियल लोड को बैलेंस करने का काम करता है। और जब हमारा एफडी और ID Fan बंद रहता है तो चिमनी हमारा बैलेंस ड्राफ्ट बनाती है। अब हम बात कर लेते हैं फ़ैन की मेंटेनेंस के बारे में। हमें आईडी और FD Fan का ग्रीसिंग समय से करना बेहद ज़रूरी है और फ़ैन के वाइब्रेशन रीडिंग का शेड्यूल हमें वीकली या पंद्रह दिन का सेट करना चाहिए और वाइब्रेशन का रिकॉर्ड हमें मेंटेन करना चाहिए, क्योंकि वाइब्रेशन की रीडिंग से हमें ID Fan और FD Fan के बेयरिंग और इम्पेलर की कंडीशन का पता चलता रहता है, क्योंकि फ़ैन के इम्पेलर का अनबैलेंस होने का चांस रहता है। क्योंकि वाइब्रेशन रीडिंग के रिकॉर्ड से हम फ़ैन को मेजर और क्रिटिकल वाइब्रेशन से पहले ही मेंटेनेंस कर सकते हैं। अब हम Primary Air Fan के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Primary Air Fan, जिसे शॉर्ट में PA Fan कहा जाता है। PA Fan का यूज़ बॉयलर में कोल को कन्वेइंग यानी कि कोल को furnace में फीडिंग करने के लिए किया जाता है। एयर प्रीहीटर के द्वारा एयर को गर्म करके furnace में कोल फीडिंग के लिए भेजा जाता है। hot air देने से कोल ड्राई हो जाता है और पीए लाइन चोक होने के चांस बहुत कम रहता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.